Hello students, welcome to my channel. और आज का ये सेशन अपना मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन है, क्योंकि इस सेशन में मैं NEET counselling की एंटायर प्रोसेस से रिलेटेड बात कर रही हूँ। बट जो मोस्ट एक्सपेक्टेड डेट्स हैं उसके अकॉर्डिंग क्या शेड्यूल रहेगा और क्या आपको कंडीशंस हैं और क्या आपको फॉर्मेलिटीज़ वहाँ पे कंप्लीट करनी है, वो बात हम यहाँ पर करेंगे। सेकेंडली, बिगनिंग में ही मैं आज सभी स्टूडेंट्स को कहूँगी कि आप वीडियोस रेगुलर देख रहे हैं, बट मुझे लग रहा है कि वीडियोस देखते समय लाइक करना और सब्सक्राइब करना आप भूल जाते हैं। तो काइंडली सभी स्टूडेंट्स को मैं कहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिएगा, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट है आपका NEET में आपने इतनी मेहनत करके एक अच्छा स्कोर गेन किया हुआ है और अगर आप कोई भी मिस्टेक अब इस काउंसलिंग के समय पे करते हैं तो आप एक बेस्ट कॉलेज में एडमिशन लेने से दूर हो जाएंगे। तो अब हम सीधे सीधे आते हैं कहाँ पर काउंसलिंग की प्रोसेस को किस तरह से हम स्टार्ट करेंगे और क्या एक्सपेक्टेड अपनी डेट रहेंगी। तो यहाँ पर फर्स्ट तो मैं बात कर रही हूँ, मेनली ये क्लियर कर लीजिए कि आज जितना भी हम बात करेंगे वो हम बात कर रहे हैं 15% ऑल इंडिया कोटा के लिए। तो जब आप ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग के लिए स्टार्ट करते हैं प्रोसीजर करना, तो फर्स्ट तो यहाँ पर ये याद रखिए कि ऑल इंडिया कोटा में 2 राउंड्स में काउंसलिंग होती है। जो टोटल काउंसलिंग आपका ऑल इंडिया कोटा का है वो 2 राउंड्स में ही कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग की जो एक्सपेक्टेड डेट है वो एक्सपेक्टेड डेट हम मान के चल रहे हैं वो होगी आपका लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर। तो 27 से 29 या 27 से 29 अक्टूबर के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि काउंसलिंग स्टार्ट होने की डेट आ जाएगी और इस डेट से आपको रजिस्ट्रेशन आपका स्टार्ट होगा। रजिस्ट्रेशन जो आपको करना है ऑल इंडिया काउंसलिंग के लिए वो M C C W W dot M C C dot nic in पे करना है। तो जो साइट आपको उस समय प्रिस्क्राइब्ड होगा उस साइट पे जाके ही आपको आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। जब आप रजिस्ट्रेशन की प्रोसीजर में आते हैं तो 1 वीक का टाइम आपको प्रोवाइड होता है रजिस्ट्रेशन के लिए। इस 1 वीक के टाइम में आप अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे। सेकेंडली, रजिस्ट्रेशन के साथ साथ आप चॉइस फीलिंग और चॉइस लॉकिंग भी करते हैं कि किन मेडिकल कॉलेजेस को आप अपनी चॉइस लिस्ट में प्लेस करते हैं।
चॉइस फिलिंग किस तरह से करनी है उसके लिए मैं सेपरेटली बताऊंगी कि कितने कितने मार्क्स के अकॉर्डिंग चॉइस फिलिंग वेरी हो सकती है। तो वहाँ पर आप फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करने के बाद choice filling and choice locking करेंगे। सेकेंडली, जब हम रजिस्ट्रेशन के तरफ आते हैं राउंड वन में, तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन का फ़ीस है और एक सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको वहाँ पे सबमिट करना है। जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो ओनली वन थाउजेंड रुपीज़ है और ये जो वन थाउजेंड रुपीज़ का फ़ीस है आपका, ये नॉन रिफंडेबल है। बट यहाँ पर अब आप याद रखिएगा कि जो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको करवाया जाएगा वो टेन थाउजेंड रुपीज़, दस हज़ार रुपये आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट के फॉर्म में होते हैं, सबमिट करने होते हैं या डिपॉजिट करने होते हैं। और ये टेन थाउजेंड याद रखिए रिफंडेबल है। रिफंडेबल किस तरह से है, यहाँ पे ये क्लियर रही है कि अगर आपको फर्स्ट राउंड में या सेकेंड राउंड में आपको ऑल इंडिया कोटा से गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होता है तो जो एडमिशन फ़ीस होगी उस कॉलेज की, उस एडमिशन फ़ीस में ये टेन थाउजेंड रुपीज़ एडजस्ट हो जाते हैं। बट इन केस अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं हो रहा है तो उस केस में आपको ये टेन थाउजेंड रुपीज़ रिफ़ंड होंगे। जिस भी ट्रांजैक्शन मोड से आपने फ़ीस अपना डिपॉजिट किया होता है उसी ट्रांजैक्शन मोड के अकॉर्डिंग आपको ये फ़ीस जो है वो रिटर्न मिल जाती है। तो उसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि इन केस अगर आपका कॉलेज अलॉट नहीं हो रहा है तो आपका फ़ीस का वहाँ पे आपका वो जो टेन थाउजेंड रुपीज़ है वो सेफ़ है। तो वो आप आपको रजिस्ट्रेशन में one thousand rupees fees plus ten thousand security deposit submit करने हैं वहाँ पे, या आप कह सकते हैं डिपॉजिट करने हैं फॉर इन फर्स्ट राउंड के रजिस्ट्रेशन में। अब देखिए, जब आपने चॉइस फिलिंग कर दिया, चॉइस लॉकिंग कर दिया, उसके बाद after one week, that means आप ये मान के चलिए कि फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में फोर्थ, फिफ्थ या सिक्स्थ आप ले सकते हैं डेट। तो but first week of November date मैं अभी डिक्लेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि अभी ऑफिशियल नोटिस कोई भी नहीं आया है, बट एक अप्रॉक्सीमेट डेट है कि first week of November, first week of November में आप याद रखिए फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका होगा और उस फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के रिजल्ट के अकॉर्डिंग अब आपको फोर टू फाइव डेज़ या मैक्सिमम वन वीक, वैसे फोर टू फाइव डेज़ ही होते हैं, सो फोर टू फाइव डेज़ का आपको टाइम अलॉट होगा। उस टाइम के बीच में आपको अपने रिस्पेक्टिव व्हाटएवर जो भी मेडिकल कॉलेज आपको अलॉट हुआ है फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, उस मेडिकल कॉलेज में आपको रिपोर्ट करना होगा और रिपोर्ट करके with in that time limit, यहाँ पे ध्यान रखिएगा टाइम लिमिट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो with in that time limit या उतने ही टाइम लिमिट में जो टाइम लिमिट दिया गया है उस टाइम लिमिट में उस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आपको अपनी प्रेजेंस शो करके एडमिशन की प्रोसेस को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर उन बच्चों का एडमिशन कंप्लीट एडमिशन का प्रोसेस हो जाएगा कंप्लीट जिनका फर्स्ट राउंड में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज उनको मिल गया है। बट इन केस अगर आपको फर्स्ट राउंड में मेडिकल कॉलेज नहीं मिला है तो फिर अब आपको वेट करना है सेकेंड राउंड का काउंसलिंग का। सेकेंड राउंड की काउंसलिंग के लिए जब हम आते हैं तो नियरली आप याद रखिए जो नवंबर का मिड ऑफ नवंबर है या जो आप सेकेंड या थर्ड वीक ले सकते हैं, तो जो मिड आपका नवंबर होगा उस मिड नवंबर में आपका सेकेंड राउंड की काउंसलिंग जो है उससे रिलेटेड फॉर्मेलिटीज़ फिर स्टार्ट करना है। अब यहाँ पे देखिएगा सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए आपको सेपरेटली रजिस्ट्रेशन करने की या फिर सेपरेटली फ़ीस डिपॉजिट करने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि आप फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और आपने first time round first round counselling के लिए जब फ़ीस डिपॉजिट की थी वही फ़ीस आपकी यहाँ पे यूज़ होगी। तो राउंड सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए बिल्कुल क्लियर रही है कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग में आप रजिस्ट्रेशन और फीस नहीं डिपॉजिट करेंगे, बट आपको यहाँ पे फिर से जो जो सेकेंड राउंड काउंसलिंग का सीट मैट्रिक्स होगा उस सीट मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग आपको फिर से यहाँ पे चॉइस फिलिंग करनी है और चॉइस को लॉक भी करना है। तो सेकेंड राउंड काउंसलिंग के सीट मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग करनी है। चॉइस फिलिंग में आप बहुत ज़्यादा अब देखिए चॉइस मत रखिए, मैक्सिमम जितने भी कॉलेज हैं वो सभी के सभी कॉलेज ऑफ आप फिल करिए। सेकेंडली इसका जो रिज़ल्ट है वो रिज़ल्ट आता है आपका सेकेंड राउंड काउंसलिंग का, और जब रिज़ल्ट आपका आता है सेकेंड राउंड काउंसलिंग का मिड ऑफ नवंबर के बाद ही आएगा ये रिज़ल्ट। उसके बाद आप यहाँ पे आप अपने अगेन सेम प्रोसीजर होगा, आपको फोर टू फाइव डेज़ का टाइम अलॉट होगा और वॉटेवर कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उस कॉलेज में आपको एडमिशन लेने के लिए उस टाइम पीरियड में प्रेजेंट होना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए जो मिस्टेक स्टूडेंट मेजर मिस्टेक करते हैं सेकेंड राउंड काउंसलिंग में कि कभी-कभी अगर उनको सेकेंड राउंड काउंसलिंग में government college all India quota से अलॉट हुआ है बट उनके चॉइस का कॉलेज अगर नहीं मिला है तो स्टूडेंट्स वहाँ पे एडमिशन करने नहीं जाते हैं और ये सोचते हैं कि वो स्टेट काउंसलिंग में फिर से अप्लाई करेंगे। तो ये मिस्टेक बिल्कुल भी मत करिए, नहीं तो आपने एक अच्छा स्कोर गेन कर लिया है, गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिलना है, बट एक छोटी मिस्टेक के कारण आप हमेशा के लिए एडमिशन से दूर हो जाएंगे। उसका रीज़न है कि अगर आप सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में एडमिशन नहीं लेते हैं, कॉलेज आपको अलॉट हुआ है और अगर आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपको स्टेट काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन करने नहीं दिया जाएगा। ये एक बहुत बड़ा आपको ध्यान देने वाली बात है। तो जो भी कॉलेज आपको मिला है उस कॉलेज में आप पहले एडमिशन ले लीजिए। और ये आप याद रखिए, ये एक कॉमन प्रोसीजर है जो हम फॉलो करते हैं ऑल इंडिया काउंसलिंग के लिए, जिसमें आपको 15% कोटा से गवर्नमेंट कॉलेज के सीट्स एमबीबीएस के लिए अलॉट होते हैं। तो यहाँ पर आज मैं मेनली ऑल इंडिया काउंसलिंग की ही बारे में डिस्कस करने वाली थी, तो आज के सेशन में हम इतना ही डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम फिर से डिस्कस करेंगे स्टेट काउंसलिंग में क्या प्रिकॉशंस आपको लेने हैं। तब तक सभी students stay motivate, stay blessed.